जदियो अल्प संख्यक प्रकोष्ट के बिहार प्रदेश महासचीफ सह प्रमुख संख्य अध्यक्ष इर्फान आलम ने असाहाईयों के बीच सुखा राशन का वित्रन क्या है? कोरोना वाइरस के बढ़ते प्रभाव के बीच लॉकडाउन के दौरान कोई भी परिवार भूखा ना सोय इसी मकसद को लेकर इर्फान आलम ने कजबा विधानसभा अंतरगत विबिन शेत्रों में 2000 असाहय परिवारों के बीच वित्रन कारी किया जिसमें चावल, चूडा, दाल, चीनी, चाय पत्ती, साबुन के साथ साथ, सैनिटाइजर और मास्क भी शामिल था इर्फान ने लोगों से अपील करते वे कहा कि ऐसे आपात इस्थिती में सभी को सामने आना चाहिए और एक दूसरे को मिल कर मदद करने की जरूरत है उन्होंने सभी लोगों से अपी लोगों का सेवा करना चाहिए, पहले इस्वर का सेवा उसके बात मानव का सेवा, मानव का सेवा ही इस्वर का सेवा है, अब जिस दिन से लोकडाउन हुआ है, उस दिन से लगातार हम अपना पैकिंग कर रहे हैं, लगातार हम अपना समान को अपने हाथ से पिक्रन कर रहे ह जहां हम नहीं जा पा रहे हैं, वहां हमारे समर्थक लोग, हमारे सुखिंतक लोग वहां जाते हैं यहां तक कि वैसे लोगों को हम समान देते हैं जो लोग हमारे छेत्र में, हमारे गाउं घर में, जो बिद्वा मुस्तमात हुए और जो फकिर फकरा हैं, जो रासन काट से बंचित हैं, जो लाल काट का जमीन पर बसे हुए हैं, जो नहर के किनारे बसे हुए हैं, जो कोखर के पहाड पर बसे हुए हैं, जो रेल के पट्री के बगलम बैसे हुए हैं, वैसे वैसे लोगों को हम रासन कोहताने का काम करते हैं, और यहाँ काम अमराज में जारी रहेगा और जहां तक हमारे मानने मुकमंत्री जी वो भी अपना जो है संकल फिले चुके हैं कि किसी भी राज में जो हमारे राज में कोई भी भूखा नहीं रहे हमारे मानने मुकमंत्री जी पिडियस के द्वारा जो अनाज जो है फ्री अना क्या संदेज देना चाह रहे हैं इस तरह के जो काम कर रहे हैं अभी जो तयार किये समान की इन लोगों को दिया जा गया वही सब जो बोले गरीब मुस्यमाद ब्यवाद जो लोग हैं वैसे लोगों को देते हैं जो इसके घर में साप खाने कंव लाग हैं जिसके चुलाज जलने के लागलें वैसे लोगों को का और क्यों कि समाज हम थी आ इंतिक करते हैं और समाज का जो पूरा पूरे under- 넣고 जग़ा जो हम जानते हैं कि कहां किसको क्या दिक्वा最後 हमको की हैं हम इलिटεται के अगर हमारे जैसा ही अगर हर पंचायत में हर वाट टो फोट वगर तयार हो जाया तो हमारा समाथ का लोग कोई भूका नहीं रहेगा हमारे मानिया संसत पूर्मिय अदिला के वह भी अपने अस्तर से वो भी अपना समान का वित्रन कर रहे हैं. अब तक अपने कितने लोगों को रहात स्वामगरी पहुचाए हैं? हम अभी तक लगवक्त 3,000 लोगों को रहात स्वामगरी पहुचा चुके हैं और मेरा लक्ष है कि कम सकंप 5,000 लोगों तक देगी. आज इस तरह की काज़करम कब तत बने रहेंगे? अब आगे हम लोगों का जो है मुसल्मान भाईयों लोगों का भी रमजान पर तेवार आ रहा है. उसमें भी जो है काफी दिक्कत प्रसानी जो जिलना होगा. अब लोक्डाउन का क्या परक्रिया, सरकार का तीन तारिक तक तो है ही तीन तारिक के अगर आगे बढ़ा दिया गिया. तो फिर उसमें भी जो है रमजान में भी जो जहां तक जो रत पड़ेगा हम वहां तक जो लोगों को सेवा करने का जो मुका हम देगे. और हम सेवा उसके साथ करेंगे. जहां तक मेरा सक्ती होगा वहां तक करेंगे. आज हम मर जाएंगे. पुरा देश का लोग जो इस महामारिम बहुत लोग मर चुके हैं. आज हम भी मर जाएंगे. कुछ लेके नहीं जाएंगे. सब कुछ यहीं धरा राएगा. जो सेवा करे वही साथ मेरा जाएगा। इसलिए पहला काम में सेवा करें। वही साथ में सेवा करें।